Good morning students, E A D online classes में आप सभी स्टूडेंट्स का स्वागत है। तो छोटे छोटे क्वेश्चंस और कॉन्सेप्ट के साथ आज का जो क्वेश्चन आप लोगों का स्टूडेंट आपके microcontroller तो आपके B S P H C L के दो हज़ार उन्नीस के इलेक्ट्रिकल जे ई के एग्ज़ाम में आया हुआ क्वेश्चन भी है। ठीक है, तो क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा। इस तरह के छोटे छोटे microcontroller या माइक्रो प्रोसेसर के प्रोग्राम अक्सर आप लोगों के एग्जामिनेशन में आते हैं और आपसे या तो एक्यूमुलेटर का डेटा या किसी प्रॉपर रजिस्टर का डेटा या कहीं किसी लोकेशन की बात को कर सकता है, किसी एड्रेस को पूछ सकता है। जैसे इस क्वेश्चन में अगर मैं देखता हूँ कि after the execution of following program, इस प्रोग्राम के एग्जीक्यूशन के बाद eight zero five one microcontroller में the content in accumulator will be, accumulator में फाइनली क्या कंटेंट स्टोर होगा। एक्यूमुलेटर हमारा क्या होता है, एक रजिस्टर होता है, एक स्पेशल पर्पस रजिस्टर होता है। कोई भी अरिथमेटिक ऑपरेशन का या लॉजिकल ऑपरेशन का जो रिजल्ट आता है वो हमेशा कहाँ स्टोर होता है, आपके एक्यूमुलेटर में स्टोर होता है। देखिए अब यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शंस लिखे हुए हैं, इन इंस्ट्रक्शंस को एग्जीक्यूट आप लोगों को कराना है और इसके अकॉर्डिंग आपको देखना है कि फाइनली एक्यूमुलेटर में क्या स्टोर होगा। पहला इंस्ट्रक्शन लिख रहा है move R five hash A H। इसका मतलब ये इंस्ट्रक्शन जब एग्जीक्यूट होगा तो ये इंस्ट्रक्शन क्या इंडिकेट कर रहा है, हैश से मुझे एक बात पता चलती है कि इमीडिएट एड्रेसिंग मोड है। तो ये जो मेरा यहाँ टू ए एच लिखा गया है ये मेरा क्या है, एक डेटा है, एक कंटेंट है। जैसे ही ये इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट होगा, यहाँ से अगर मैं कहता भी हूँ कि ये इंस्ट्रक्शन जैसे ही अपना एग्जीक्यूट होगा तो ये जो टू ए एच या एच आपका हेक्साडेसिमल को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो अपना सिक्सटीन बिट का जो डेटा टू ए है, ठीक है, या जो यहाँ से अगर मैं एट बिट डेटा की अगर मैं बात कर रहा हूँ तो ये एट बिट का, क्योंकि फोर बिट्स में ये आएगा, फोर बिट्स में ए आएगा, ठीक है, तो एट बिट का जो डेटा है वो स्टोर हो जाएगा कहाँ, आपका रजिस्टर are five में। इसका मतलब रजिस्टर are five में क्या स्टोर हो जाएगा आपका टू ए एच, ये डेटा हमारा स्टोर हो जाएगा। सेम दूसरे इंस्ट्रक्शन पर अगर मैं आता हूँ तो मैंने कहा move R seven hash C three H, इसका मतलब जो सी थ्री डेटा है वो आर सेवन में अब स्टोर हो जाएगा या आर सेवन में मूव हो जाएगा, ठीक है। तो आर सेवन में जो अब डेटा स्टोर है वो क्या आपका सी थ्री एच, ये डेटा स्टोर, ठीक है। इसी तरह से और आगे अगर मैं बढ़ता हूँ, मैंने कहा नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन सेम इसी तरह से सिंपल प्रोग्राम आप लोगों के एग्जामिनेशन में ऑलरेडी आया हुआ भी है और आता भी है। मूव करवाना है आर फाइव, यहाँ आप साफ साफ देखेंगे तो एक जनरल पर्पज रजिस्टर आपका आर फाइव लिखा हुआ है। यहाँ एक्यूमुलेटर की बात कर रहा है। अच्छा, हमेशा याद रखिएगा कि जो पहला रजिस्टर लिखा हुआ होता है वो डेस्टिनेशन होता है और जो बाद में लिखा गया होता है वो सोर्स होता है। इसका मतलब आर फाइव में जो डेटा स्टोर है, ठीक है, वो कहाँ स्टोर हो जाएगा, यहाँ मैंने कहा भी कि आर फाइव का जो डेटा है वो स्टोर हो जाएगा कहाँ आपका एक्यूमुलेटर में।
आर फाइव में आपने देखा क्या स्टोर था आप लोगों का, टू ए एस था। अब एक्यूमुलेटर में क्या स्टोर है आपका, तो मतलब एक्यूमुलेटर में जो डेटा स्टोर होगा वो टू ए एच होगा। फिर इसी तरह से अगले इंस्ट्रक्शन पर आप आए, यहाँ लिखा है ऐड। मुझे साफ समझ आ रहा है कि सिंपल सा इंस्ट्रक्शन है जिसका मतलब क्या होता है, एडिशन कराना है और किसको ऐड कराना आपका, आर सेवन रजिस्टर के डेटा को एक्यूमुलेटर के साथ ऐड कराना है। कुल मिलाकर आप लोगों का कि जो आपका यहाँ से अगर मैं कहूँ ये इंस्ट्रक्शन क्या करेगा, एक्यूमुलेटर का data plus register R seven का जो डेटा है, ठीक है, या एक्यूमुलेटर और रजिस्टर are seven का जो डेटा है, इन दोनों को आप लोगों को क्या कराना है, ऐड कराना है, इन दोनों को आप लोगों को जोड़ना है। अब इनको अगर आप ऐड कराते हैं, यहाँ से अगर आप देखते भी हैं तो ये सिंपल कैसे आएगा, आपने यहाँ से कहा कि जो फाइनल रिजल्ट आता है वो एक्यूमुलेटर में ही स्टोर होना है, ठीक। एक्यूमुलेटर का पहला डेटा क्या था आपका, टू ए था, ठीक है। फिर इसी तरह से अगर मैं बात करता हूँ, ठीक है, यहीं से अगर मैं लेकर चलता हूँ, मैंने कहा कि आर सेवन के डेटा को ऐड कराना था, तो आर सेवन में क्या आप लोगों का यहाँ से सी थ्री एच आप लोगों का था, दोनों को ऐड कीजिए। यहाँ से मैंने कहा कि ये आपका टू ए है, ठीक है, और इसके साथ ऐड होना आपका सी थ्री, ठीक। ए कितना होता है हेक्साडेसिमल में, आप जानते हैं कि ए टेन होता है, ठीक है। सी कितना होता है आप जानते हैं कि ए आपका टेन, फिर बी आप लोगों का इलेवन, फिर सी आप लोगों का कितना होता है, ट्वेल्व होता है। तो ये देखिए यहाँ से अगर आप देखेंगे भी आपको तीन ऐड करना था, ए था बी सी डी, आप यहाँ से देख भी सकते हैं कि दस और तीन अगर आप करेंगे तो क्या आएगा आपका, तेरह आएगा, तो तेरह कितना होता है आपका, डी होता है, ठीक है। ऐसे सी में देखेंगे तो सी में मुझे दो ऐड करना है, तो दो और आगे अगर मैं बढ़ूंगा, ठीक है भाई, बारह और दो अगर जोड़ूंगा तो कितना आ जाएगा, चौदह आ जाएगा। तो इसका मतलब ये कितना आ जाएगा, ई आ जाएगा। तो इसका मतलब अब जो एक्यूमुलेटर में डेटा स्टोर है, ठीक है, वो क्या है आप लोगों का, ई डी और ये एच है। एच आपका सिर्फ हेक्साडेसिमल को रिप्रेजेंट कर रहा है। आप अगले इंस्ट्रक्शन पर आए, नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन पर आप निकल कर आए तो आपने कहा कि टेन एच डेटा को ऐड कराना है एक्यूमुलेटर के साथ। तो इसका मतलब आपको क्या कराना है, एक्यूमुलेटर में क्या स्टोर हुआ है फाइनली, ये स्टोर हुआ है ई डी, ठीक है। इस ई डी के साथ आपको ऐड कराना है क्या, वन जीरो को, ठीक है। यहाँ से अगर मैं लेकर भी चलता हूँ तो ये सिंपल कितना आ जाएगा आपका, वन जीरो आ जाएगा, ठीक है। अब देखें यहाँ से अगर मैं इसको लेकर भी चलता हूँ कि एक्यूमुलेटर में पहले भाई हमारा एक्यूमुलेटर में क्या था, टू ए था, इसके साथ ऐड कराया था सी थ्री को, ठीक है, या आर सेवन का जो डेटा था, तो ऐड करते हुए हमने देखा था कि टेन और थ्री थर्टीन हुआ था, तो ये डी आया। फिर सी के साथ मैंने जोड़ा कि बारह और दो अगर मैं जोड़ता हूँ तो ये आ जाता आपका फोर्टीन, ठीक है, तो ये ई आ गया था। अब यहाँ अगर मैं इसके साथ वन जीरो के साथ इसको ऐड करता हूँ तो ये सिंपल कितना बन जाएगा स्टूडेंट आपका, ये जब आप ऐड करेंगे तो जीरो के साथ डी ऐड होगा तो डी आएगा, ठीक है, ई के साथ एक ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा एफ।
एफ डी एच आप लोगों का ये निकल कर आ जाए। ठीक है, इसके बाद आपने कहा कि लास्ट इंस्ट्रक्शन पर अगर मैं आता हूं तो मैंने कहा कि जीरो जीरो एच को ऐड कराना है मुझे, यहाँ भी ऐड यहाँ भी ऐड है, फिर से एक्यूमुलेटर के डेटा के साथ। एक्यूमुलेटर में फाइनली डेटा क्या स्टोर है आपका एफ डी है, तो एफ डी के साथ मुझे जीरो जीरो जोड़ना है, तो फाइनली मेरे जो एक्यूमुलेटर का डेटा आएगा वो सिंपल कितना आएगा आपका एफ डी, और ये हेक्साडेसिमल को रिप्रेजेंट करने के लिए एच आ जाएगा। तो आप अगर यहाँ से ध्यान से देखेंगे भी तो मैं फिर से समझाता हूँ। तीन इंस्ट्रक्शन जो थे आप लोगों के वो सिंगल सिंपल से डेटा मूवमेंट के थे। फिर अगले इंस्ट्रक्शन की मैं बात करता हूँ, यहाँ डेटा ऐड होगा, यहाँ भी ऐड होगा, यहाँ भी ऐड होगा। ऐड होने के बाद फाइनली रिजल्ट हमेशा किस में आएगा, एक्यूमुलेटर में आएगा। आप देख सकते हैं अगर आपको आर फाइव का डेटा पूछता क्वेश्चन तो ये आंसर आता, आर सेवन का पूछता तो ये आंसर आता। एक्यूमुलेटर में पहले ये स्टोर हुआ, फिर आपका एक्यूमुलेटर में ये स्टोर हुआ, फिर आपका फाइन नेक्स्ट एक्यूमुलेटर में ये स्टोर हुआ। फाइनल जो डेटा एक्यूमुलेटर में स्टोर हुआ वो आप लोगों का एफ डी एच है। तो यहाँ से अगर मैं आंसर की बात भी करता हूँ तो जो आपका फाइनल आंसर निकल कर भी आएगा स्टूडेंट आपका वो क्या है, ऑप्शन डी हमारा राइट आंसर। ठीक है, क्वेश्चन को ध्यान से देख लीजिए। सिंपल से दो इंस्ट्रक्शंस थे, एक आप लोगों का मूव इंस्ट्रक्शन और फिर एक आप लोगों का यहीं से अगर मैं बात करता हूं तो ऐड इंस्ट्रक्शन था। ठीक है, ऐड होते होते फाइनली जो हमारा डेटा निकल कर आया वो ये है एफ डी और एफ। इस टाइप के छोटे छोटे क्वेश्चंस आप लोगों को एग्जामिनेशन में पूछे भी जाते हैं, जनरल से क्वेश्चन microcontroller के। तो क्वेश्चंस को ध्यान से देखना आप लोगों का इंस्ट्रक्शन या कमांड या आपके प्रोग्राम को देखकर कंफ्यूज नहीं होना है कि इसमें क्या होगा। सिंपल मूव और ऐड इंस्ट्रक्शन था, आपको नहीं भी पता होता तब भी आप जानते हैं कि ऐड का मतलब जोड़ना होता है, मूव का मतलब ये डेटा यहाँ पहुँचाना है। तो ये इस तरह से आपको सॉल्व करते हुए चलना, फाइनल डेटा आपका खुद से निकल कर आ जाएगा। वीडियो को आप लोग लाइक और शेयर ज़रूर करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें आप लोग। तो आज के लिए thank you student.